border gavaskar trophy का पहला टेस्ट मैच नागपुर में कल खेला गया। आपने देखा जिस तरह से भारतीय टीम ने वहां एक पारी और 123 रन से जीत दर्ज की, यानी बढ़े हुए मनोबल के साथ आगे बढ़ रही है। लेकिन इस मैच में बात करूंगा जिस तरह भारतीय स्पिनर्स ने अपनी उंगलियों पर ऑस्ट्रेलिया को नचाया, इसका आभास, इसका एहसास ऑस्ट्रेलिया को पहले ही हो गया था। जैसा आपने देखा था ऑस्ट्रेलियाई मीडिया ने जिस तरह भूमिका बनाई थी कि इस विकेट के साथ छेड़छाड़ की गई, इस विकेट को स्पिन गेंदबाजों के लिए मददगार बनाया गया, यानी भारत ने अपने घर में अपने लिहाज से विकेट बनाई है। हालांकि जिस सबको पता है, ऑस्ट्रेलिया को भी पता कि भारत में जाएंगे किस तरह की विकेट मिलेगी, उस हिसाब से उसने तैयारी भी की थी, देखा गया था। लेकिन मैच से पहले जिस तरह से ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों का हाव भाव थे, ऑस्ट्रेलिया जिस तरह से डरा था, इसी लिहाज से इस मुकाबले में भी उसका प्रदर्शन देखने को मिला। कहीं से ऑस्ट्रेलिया उठता हुआ नजर नहीं आ रहा था। विकेट को अगर छोड़ दे, यहां पर रोहित शर्मा ने कहा था विकेट नहीं, मैच पे हम निगाह रखते हैं और विकेट जिस तरह की हो, क्योंकि आपके पास भी स्पिनर्स हैं, आपके पास भी तेज गेंदबाज है, अगर स्पिनर्स के लिए साजगार मददगार विकेट है तो आपके पास भी स्पिनर्स है। लेकिन भारत ने यकीनी तौर पर शानदार प्रदर्शन किया, क्योंकि आपने 177 रन पहली इनिंग में बनाया था, ऑल आउट हो गए थे टीम। लेकिन भारत जब उस मैदान पर उतरती, उसी पिच उसी विकेट पर उतरती है तो 400 रन भारतीय टीम बनाती। वहां भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा शतक ठोकते, 120 रन बनाते। क्यों बनाते? अगर विकेट खराब थी तो भारतीय बल्लेबाजों के सामने आपके जो स्पिनर्स हैं उन्हें मदद मिलनी चाहिए थी, उन्हें अच्छी गेंदबाजी करनी चाहिए थी। क्या आप स्पिनर्स को खेलने के लिए नहीं क्रिकेट खेल रहे? क्या सिर्फ तेज गेंदबाजों को खेलेंगे? ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि आपने जो जिस तरह से भारत का दौरा किया, पीछे भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया में भी दौरा किया, ऑस्ट्रेलिया में भी लगातार दो बार भारतीय टीम जीत के आई, वहां के बारे में क्या कहेंगे? क्या वहां भी कहेंगे कि नहीं यार यहां पर तो विकेट हमने भारत के मन मुआफिक बनाई थी? बिल्कुल नहीं, आपने अपने मन मुआफिक ऑस्ट्रेलिया में विकेट बनाई थी, लेकिन भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया में जाकर भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया है। यानी भारतीय टीम में दमखम वो है जो किसी भी मैच को जीत सकती, किसी भी मैच का नतीजा पलट सकती है। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि यहां पर जो भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया मुकाबला खेला गया, वहां तेज गेंदबाजों और स्पिनर्स ने क्या कुछ किया, कितने ओवर की गेंदबाजी की, कितने विकेट हासिल किए। ये ये मान के चलिए, यह हकीकत भी भारत के स्पिनर्स ने यहां पर कमाल की गेंदबाजी की। पहले दिन से ही भारतीय स्पिनर्स छाए रहे और तीन ही दिन में यह मैच खत्म हो गया। जो पांच दिन चलना था, तीन दिन में नागपुर में यह टेस्ट मैच खत्म हो गया। आइए बताते हैं किसने कितनी गेंदबाजी की है। इससे पहले दोस्तों, अगर हमारे बातचीत, हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे Shahid Azmi Live चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं। पहली इनिंग में भारतीय स्पिनर्स कितने छाए रहे। हालांकि शुरुआत होती है तो दोनों तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शमी ने कमाल दिखाते हुए एक एक विकेट हासिल करते हुए ऑस्ट्रेलिया को शुरुआत में ही, यानी पहले दूसरे ओवर में ही बैकफुट पे ला दिया था, उनकी कमर तोड़ दी थी। दोनों उनके चोटी के बल्लेबाज जो उस्मान ख्वाजा और डेविड वार्नर, उनको पवेलियन चलता किया था। उसके बाद काम कर दिया किसने? रविचंद्रन अश्विन और जडेजा ने। पहली पारी की बात करते हैं, भारत तेज गेंदबाजों ने वहां पर जो पहली पारी खेली तो वहां पर दो विकेट हासिल किए थे। लेकिन यहां पर बात करें तो पहली पारी में भारतीय स्पिनरों ने कमाल किया था, वहां पर आठ विकेट हासिल किए थे। यानी अगर पूरे टेस्ट मैच की बात करें तो पूरे टेस्ट मैच में भारतीय स्पिनरों ने 16 विकेट अपने नाम दर्ज किए, जहां रविचंद्रन अश्विन ने 8 विकेट हासिल किए, 7 विकेट रविंद्र जडेजा ने हासिल किए। वहीं बात करेंगे तो अक्षर पटेल को एक विकेट मिला था, यानी 8 7 15 और एक 16 विकेट जो हमारे स्पिनर्स ने उन्होंने हासिल किया। और तेज गेंदबाजों ने कितने विकेट, 4 विकेट हासिल किए, जिसमें से शमी खाते में 3 विकेट आए, एक विकेट सिराज ने हासिल किया, क्योंकि सिराज को जो दूसरी पारी थी वहां एक ही ओवर की गेंदबाजी मिली थी, उन्होंने वहां पर कुछ खास उनके लिए करने के लिए नहीं था। तेज गेंदबाजों ने कितनी गेंदबाजी की थी पहली पारी में, अगर बात करें 27 ओवर जो भारतीय स्पिनरों ने दूसरी पारी में गेंदबाजी की थी, लेकिन पहली पारी में तेज गेंदबाजों ने कितनी गेंदबाजी की थी उसके बारे में अगर आपको बताऊं तो पहली पारी में भारतीय तेज गेंदबाजों ने 16 ओवर की गेंदबाजी की थी, वहां पर शमी ने 9 ओवर और 7 ओवर गेंदबाजी सिराज ने की थी। यानी पहली पारी में तेज गेंदबाजों ने यहां पर 16 ओवर की गेंदबाजी की। दूसरी पारी की बात करते हैं, दूसरी पारी में भारतीय स्पिनर पूरी तरह से छाए थे, यानी पूरी तरह ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों पर हावी थे। सिर्फ 27 ओवर की भारतीय स्पिनरों ने गेंदबाजी की और उनके 9 विकेट चटका लिए। यहां पर 12 ओवर जडेजा ने किया, 12 ओवर यहां पर अश्विन ने गेंदबाजी की और यहां पर 3 ओवर अक्षर पटेल ने 3 ओवर की गेंदबाजी की। 27 ओवर गेंदबाजी स्पिनर्स ने की, जबकि तेज गेंदबाजों ने मात्र 5.3 ओवर की गेंदबाजी की, जिसमें से 4.3 ओवर मोहम्मद शमी ने गेंदबाजी की, एक ओवर यहां पर गेंदबाजी की है मोहम्मद सिराज ने। पूरी ऑस्ट्रेलियाई टीम की बात करें तो यहां पूरी ऑस्ट्रेलियाई टीम जो दूसरी पारी थी मात्र एक सौ पंचानवे गेंदों पर सिमट गई, उसके 10 विकेट आउट हो गए ऑस्ट्रेलिया के, यानी एक सौ पंचानवे गेंदों का उसने सामना किया। जहां पर स्पिनर्स की बात करें, स्पिनर्स ने एक सौ बासठ गेंदें फेंकी थी, जहां जबकि तेज गेंदबाजों ने 33 गेंदें फेंकी थी, यानी स्पिनर्स के जाल में उलझकर पूरी तरह से पटखनी खा गई ऑस्ट्रेलिया। अब दूसरा मुकाबला जब दिल्ली में खेला जाएगा, यहाँ की पिच अलग होगी यकीनन। यहाँ की पिच दिल्ली की फिरोज शाह कोटला मैदान यानी अरुण जेटली स्टेडियम की विकेट नागपुर से अलग हो सकती है, यहाँ पर रन बन सकते हैं। अब देखना होगा अगले मैच में जब ऑस्ट्रेलिया उतरती तो वो किस रणनीति के साथ उतरती, क्या उसकी मीडिया उसी तरह रोती रहती है या वाकई वो कुछ मुकाबला करेगी, क्योंकि यहाँ तो एक तरफा तरीके से भारतीय टीम ने तीसरे दिन ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया है। क्या अगले मुकाबले में फिरोज शाह कोटला मैदान पर जब उतरेगी ऑस्ट्रेलिया तो भारत के खिलाफ कुछ कर पाएगी, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन इस मैच का संक्षिप्त में चलते हुए बता दें कि यहाँ ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में 177 बनाए थे 10 विकेट के नुकसान पर, दूसरी पारी में इक्यानवे रन बनाए थे। वहीं भारतीय टीम ने 400 रन बनाए थे। यहाँ पर जिस तरह से बल्लेबाजी की थी यानी ऑल आउट हो गई थी। यहाँ पर कप्तान रोहित शर्मा ने 120 रन बनाए थे, चौरासी रन अक्षर पटेल ने बनाए थे, 70 रन यहाँ पर बनाए थे किसने, रविंद्र जडेजा थे। इनके कमाल से भारतीय टीम जीतने में कामयाब रही। लेकिन स्पिनर्स की जैसा मैंने जिक्र किया आपको, ऑस्ट्रेलिया अगर भारत में आप खेलने आए तो स्पिनर्स के खेलने में यकीनन आपको तैयार रहना होगा। अगर नहीं खेल पाएंगे तो आप क्लीन स्वीप भी हो सकते हैं, यानी चार शून्य से सीरीज हार सकते हैं, यानी शून्य चार से सीरीज आप हार सकते हैं। अगर कुछ मुकाबला करना है तो अपने बल्लेबाजों को बेहतर कीजिए और बेहतर तरीके से मैदान में उतरिए। दोस्तों इसी तरह की लगातार जानकारी आपको देता रहूंगा। फिलहाल मुझे शाहिद आज़मी को यह कहते हुए अनुमति दीजिए। हमारी बातचीत, हमारी रिपोर्ट पसंद आ रही तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।